कि इगली बनाना शीखते हैं यह देखो दोस्तों हमने सूजी को पहले ही छान लिया है आग इसमें हम पांदर चमच इसमें नमक डाल देते हैं नमक होता सही जालेंगे नों कि छत्नी के साथ हमें खानी होती है यह देखें यह हमारा आधा चमच पिछा सोडा है उसको में डालेंगे ज्यादा नहीं आधी चमच जालेंगे जालेंगे मारा आधा हम कुस्को यह मारा तक फिर्दोप तोटोड़ी नेगे जालेंगे आदे कि अषगे हम जालेंगे आफादा नेगे दो बड़ोगे इस खोल को मच्छी तरह से निक्स कर लेंगे इंहें कुछ भी ने डाला है करशन नमत और मेठा सोदा कि नो मुष्ट अगाओं पानी इसमों मेशुदा मिला दिये ज्यादा नहीं चलाएंगे अब इसको हम भग के रख देते हैं तक हम चक्मी की तैयारी कर देते हैं इसको हम नारियन की चक्मी भी आदा अची रखती है मिर्ची धो के रख ली है चार मिर्ची में डाली है ठोड़ा सा लेसून डाला है चार पास जवे लेसून डाला है यह ज़रा से दरख डाला है एक इंच का टुकड़ा और यह हमारे पास खोपा है जिसको हमने कद्वुबस कर लिया है हड़ा वैसे कातने इसने में दिक्कत आती है इसलिए हमें इसको मिक्स कर लिया इसी में क्योंकि हमें तो बेखी जटनी बनाने है आले अची देखिए इसमें हम थोड़ा सा एक निंगू निचोड़ लेते है यह देखिए है अब आईए लाशक में आपको बताते हैं यह भूने हुए चने की दाल है यह मार्केट से मिल जाती है इसको हम चटनी में यूज करते हैं इससे मार्क चटनी का टेस्ट बहुत अच्छाता है यह देखिए हैं दोस्तों वीडियो को आप पूरा देखना चैनल को लाइक सस्क्राइब और कमेंट तक यह बगएर मत पिचाना है तक पूरा सक में डाल देखें तक पर नमध भी अटेट करेंगे तक यह बदिट देख्चममसमें नमध उटेट कर लिया कि यह देखिए कंच आपके पूरा श्टव में दोखिए कंच और हम व कुल दखिए पानी मिलाएंगे विसमें हम पानी अगर हाइड करेंगे उसके बार फिर तड़का लगाएंगे देखिए मारा तेल गरम हो चुका है अब हम इसमें तड़का लगाएंगे अब हम पुशने हम एगा देखिए अब पुशने हम अब पुशने हम इसके तहरा नहीं अब पुशने हम अब तेखिए ये फड़का छोड़ेंगे, ये ये इटली के लिए नारियल की चट्नी बनाई है, उसका फड़का भी लग चुका है, ये चट्नी तयार है, अब इसको हम धग देते हैं, चट्नी हमारी तयार है, आया है, इस पोखम गैस को अन कर देते हैं, जब तक हमारा पानी खोलता है, देखिए, मारा पानी खोलेगा, पर पास घी है, और इन कटोरियों में हमने इपली बनानी है, इसकर के इनमें हमने पहले घी अच्छी तरह से लगा लिया, ये देखिए, ये हमारी पाटोरिया तयार हो चुकी है, ये देखिए, आये अब हम इटली के बैटार को देखते हैं, पोलते हैं इसको हमने मिक्स करके, आदा गंटे के लिए रख दिया था, अब ये देखिए, ये देखिए, हमारा बैटर पूरी तरह से त्यार हो चुका है यह देखिए है इसमें मैं बैटर थोड़ा सा गागा है इसकर करके हम एक चमच इसमें पानी और एड़ करने लिए इस कटोरी में कटोर को डालते हैं यह देखिए आधी-आधी कटोरी भरेंगे जिससे ओपर पूलने की जगे रहने चाहिए इसमें जगे निगा है पानी अगिए डिए पानी और आधी यह देखिए यह देखिए है पानी में हमारे आवा की तुने लगी है बस हमारे हमारे पानी पॉलने लगा है आए देखिए पानी हमारे पॉलने लगा है अब हम इसको डग देखें और यह हम इसमें चारों पटूर में लगाट देखेंगे करीब 10 मिनिट इसमें डगेंगे बन्ने में अब हम इसको अच्छी तरह ढ़कां से ढख देखेंगे और अब हम 10-12 मिनिट पार फिर देखेंगे तैयार हमारे है इसमें चाकु दुबार है अब हम गैशको आफ कर देखेंगे अब हम गैश को आफ कर देते हैं तोड़ा से थंड़ा होने पर चापको की दायर से तरह से निकाल लेंगे इसका किनाराय से कर दढ़ेंगे थंड़ा है तो आसानी से दिकर जाएगा फोड़ा О shores के लिए आसानी से निकाल लेंगे वाद ये लिए ने ने शारा हो पानी मारा कैसी पानी कोलने लग गया है कि लेखे पाचु पर दोड़ें पेस्छे रखने देखिए ये ने पाचु के टोलें पेस्छे रखने थो दोड़ें मेरे बचाशे खूली ड़खे है अब हम फिर से 20-19 पूली आध ही एक यह दिखे अपरी इट्विए उपने सोफती ये प्रग्णा के एक प्रेड़ी इह देखे इए अए है कि बवरी इए विलक्षॉफ प्रेड़ीं खसी वेटे जेखे, हैं ख़ेतory घड़ी जडाँ के भी कि अरिम menे बें निग गिते बामे काँ ब TIME कर दमेख planning जाएन ुमेशो पालव से ले कर दिते हैं निड हमेशो जाएन में पालव लैयर उम है जा नेक पालव क्षान मिं जडमी लियां यह 6 चत्मी बहुत अच्छी लगती है सुबय-सुबय कभी विभंटो आप अपने नास्थे में इसको बना के देखए बहुत अच्छा लगे जा। आप लोग कहते हैं कि घर के बच्चे आदमें घर में खाना नहीं खाते हैं घर का खाना पसंद नहीं करते हैं लेक पारा प्राई जरूर करना है